इस वक्त हमारे साथ दिल्ली भाजपा की प्रवक्ता शाजिया इल्मी जी मौजूद है मैडम आपसे हम पूछना चाहेंगे कि जो लोग आज मैम आकरोश अपना प्रस्तुत कर रहे हैं इस एक्ट के खिलाफ उनके लिए आप के एक्ट करना चाहेंगे मुझे बहुत अफसोस के साथ है कहना पड़ रहा है कि आम मुसल्मानों को गरीबों को नफ्रत की आंधी में जोका जा रहा है उन्हें परिशान किया जा रहा है उन्हें देश्चत जदा किया जा रहा है खौफ में डाला जा रहा है उनको और डराये जा रहा है CAA कानून किसी तरह से ना तो किसी हिंदू को ना किसी मुसल्मान को कहीं किसी भी तरह से प्रबावित करता है आप क्यों मुसल्मानों को इस्थमाल कर रहे हैं और मुसल्मान लोगों को उकसाया जा रहा है उन्हें डराये जा रहा है दर के मारे वो पथर उठा रहा है घबरा कर वो परिशान है तो ममें अपील करूंगी कि कम से कम मुसलमानों को जिसके आप हमायती बनते हैं जिसके आप रहनुमा अपने को कहते हैं आप उसको क्यों इस्तिमाल कर रहे हैं सियासी बंदूब चला रह अब वाहूं का पेट्रोल डाला जा रहा है नफरत की आग में और उससे सिर्फ वो सिर्फ हमारे गडरी भाई बैनों का नुकसान हो रहा है इनकी सियासत दो चमक रही है आम सार का नुकसाम हो रहा आप मुझे बताइए कितने बंगला देश उको बेटी हैं देश के मिसल्मानों को था पूल चाहिए बंगला देश से उस पेटी जिनको निकालागी। तो आपको क्या लगता है करोणा मुसल्मानों को निकाल दिया जाएगा। ये क्या बात हो रही है। ये पड़े लिखे लोग जहालत नहीं कर रहे हैं। ये पड़े लिखे लोग ये साजिश कर रहे हैं। लटकाते रहें काम को, कहते रहें हम काम करना चाहते हैं, मोधी सरकार काम नी करने देती. सोथ दिन में हमने करके दिखाया है, चालिस लाइद लोगों का फायदा 20 साल से जन्रों कि उन्तवार में थे. शीरा दिक्षित के बंदरा साल, केजरीवाल के पास साल, 20 साल बाद आखिर ऐसी चीज हुई है जो कानूनी रूप रेखा के साथ बाकाइदा जो आशियाना है घर का उसको मजबूत किया जा रहा है तो कितनी बड़ी बात है देखे यह पहली बार ऐसा किया जा रहा है यह वोट बैंक के राजनिती को हमें खतम करना होगा देश का मुसल्मान देश का मुसल्मान है जो 40 लाख मकानों को जिसमें आज मकानमानी काला हम भूया करवाया गया है केज्रिवार सरकार मैं अपना वोटर बैंक इसका प्रचार करके भरना चाह रही है इसके बारे मैं आपके कहना चाहिए ला देखें हर एक सरकार का फर्स है काम करना केंद्री सरकार ने अगर वादा किया तो पूरा करके दखाया है आप बताइए केज्रिवार जी ने कहा साड़े चार साल तक कुछ ने किया अब वाइफाई करने लगे हम काम करते रहे हैं यह अपना गुडगान करते रहे हमारे पैसों से घुर्ण कर रहे हमारे और आपका पैसा उन्होंने पास साल में बताए अपना गुर्गान करने के लिए मुस्लिम फैमिली से बिलॉंग करती है मैं आप उन मुसल्मानों को क्या मेसेज दिना चाहिए जिनको इस एक्ट के बारे में बिल्कुल पता नहीं है लेकिन वो लोग आकरोश अपना प्रस्तुच कर रहे हैं देखे दिल्ली में देखे कितनी